कि गीर जाएगा तो मिट्टी लगाना जरूर है दुस्तो मीच जानते हो किस लिए नहीं खा रहा ये मोबाइल मोबाइल खाने के लिए खुज रहा है तो है गाइस गूड़ मॉर्निंग के साड़ा दस बज रहे हैं और मैं अभी मार्केट से आया अभी अभी और मैंने खाना भी खा लिया और सुनिता जी और मम्मी जो हो बाहर गये हैं जहां हमने भुट्टे बुने थे वहां गए हैं बारी में तो चलि आप लोग को दिखाते हैं क्योंकि हमारा मक्ये का पौधा है ऊसमें तर खाना आप दिखाते हैं और घृते इस देखेए देया उन्हों इहाँ काम कर रहे हैं मिटी दे रहे हैं। और हम लोग का बकरी बनदा होगा। और गैश्ट देखिये सुनिता जी इधर मिट्टी खोद रही है पोध्या में मिट्टी लगा रही है मिट्टी लगाना पड़ता है ताकि पोधा जो है नहीं गिरे सिधा रह सके इसलिए हमको मिट्टी लगाना होता है गिर जाएगा तो मिट्टी लगाना जरूर है दोस्तो ताकि जब पोधा जब बड़ा हो जाए तो जिस टाइम जब फल देता है ना उस टाइम ताकीनिचे ना गिरे नहीं तो गिर जाता है पोधा अब पॉल्धा चोटा चोटा है तो समझ में नहीं आएगा अभी गीरेगा जब बड़ा होगा तब गीरेगा तो देखिए इधर सुब्व जो है सुनिता जी और मम्मी ने मिठ्टी को इधर लगा दिया है अब इधर बाकी है अधर आधा हो गया है और दोस्तों मम्मी जो है बकरी को लेके गए अभी और इधर देखिए मिठ्टू भी आया हुआ है इधर यह रहा मिठ्टू और दोस्तों यह मिठ्टू हम लोगों का है नहीं मेरा जो चाचा है उन लोगों का मिठ्टू है गुस्चा होगी टुकर टुकर देख रहा है मिठ्टू मेरे सिर पे यह रहा मिठ्टू सिर में चड़ रहा है और दोस्ता अब मैं बेठा हुआ हूँ यहां पर मैं ठक गया था और सुनिता जी जो है वो घर चले गई वो खाना देखने गई है क्योंकि उसने खाना जो है चड़ा दिया है पहले ही और देखिए वो आ भी गई जल गया है और देखो मिठ्टू मेरे पास आ गया है मिठ्टू को हम अमरूद ला देंगे तो दोस्तों सुनिता जी फिर चले गई वो मिठ्टू के लिए अमरूद लाने क्योंकि हमारे बगल में ही है अमरूद का पेड़ तो ही गई है तुम्हारे लिए अमरूद लाने गई है अब दोस्तों यह मूबायल भी खा रहा है अब देखें किस तरह से खा रहा है कितना लाई हो एक यह रहा मिठ्टू के लिए अमरूद खाएगी कि नहीं तो दोस्तों अभी हम लोग मिठ्टू को अमरूद खिला रहे हैं भूधाय यह जानते हैंकि ली नहीं खा रहा है यह मूबायल देख रहा है मूबायल खाने के लिए खोज रहा है तो दोस्तों अभी जो है हम ठक चुके हैं और आज इतना ही वाय मूप बसुल देखाँ और अपना समान बसाइन को ले लेते हैं और ये हमारा ये हमने ले लिया कोडाल और इधर देखें और आप लोग देखिये कितना बाकी रह गिया है इतना सरा हमने खुदाई कर लिया है। यहां से यहां तक और थोड़ा सा बाकी रह गया जो कि उसको हम लोग कल करने वाले हैं और दोस्तों अभी जो है हम दोनों कुआ आ गये हैं और सुनिता जी यहां पानी उठाएगी तो दोस्तों हमने हाथ में धो लिया है तो चलिए आज का ब्लोग जो है यहीं पर रखते हैं और आप लोग को कैसा लोगा वीडियो वीडियो कर पसंद आये तो वीडियो को लाइक यह रुका दीजेगा